भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव और अक्षरा सिंह से जुड़ा एक सच सामने आया है और इसका दावा हम अपने वीडियो शुरू होने से पहले ही करते हैं कि हम नहीं करते, लेकिन खबर आई है तो आपको बताना हम ज़रूरी समझते हैं, इसलिए ये खबर आपसे शेयर कर रहे हैं। और इस खबर को लेकर हम आपसे दोबारा कह रहे हैं कि इसकी पुष्टि हम नहीं करते। खबर ये है कि क्या खेसारी लाल यादव और अक्षरा सिंह जब अपने रिलेशनशिप में थे और रिलेशनशिप से ब्रेकअप हो गया था उनका, तब खेसारी लाल यादव को अक्षरा सिंह ने दस थप्पड़ मारे थे, दस चप्पल मारे थे। जी हाँ, इस बात की खबर बाहर आ रही है कि खेसारी लाल यादव ने उस वक्त अक्षरा सिंह पर कुछ भद्दे गाने गवाए थे कुछ लोगों से, और ये कंट्रोवर्सी तब इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी, ये कंट्रोवर्सी तब इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी कि इस कंट्रोवर्सी को उस वक्त इतना तूल नहीं मिला। लेकिन अब कुछ चैनलों द्वारा, कुछ यूट्यूब चैनलों द्वारा ये सच्चाई फिर से वापस लोगों के सामने लाई गई और ये दावा किया जा रहा है कि इसका प्रूफ भी उनके पास है। खैर, हम आपको यहाँ फिर से टॉपिक पर लाते हैं। कहा जाता है कि अक्षरा सिंह के बाद काजल राघवानी ने भी जब खेसारी लाल यादव से रिश्ता तोड़ा तो उन्हें थप्पड़ मारकर ही वो अपने रिश्ते को एंड किया था। जी हाँ, इस वीडियो में इस तरह का भी खुलासा किया है। आपको ये बता देते हैं कि इस वीडियो में और कई भी बातें बताई गई हैं, लेकिन ये दो बातें ज़्यादा मेंशन तरीके से बताई गई हैं और ये कहा जा रहा है कि इसे प्रूफ के साथ भी पेश किया जाएगा। हम इसलिए आपको बता रहे हैं क्योंकि अब ये एक नई कंट्रोवर्सी है। क्या दस चप्पल मारा था अक्षरा सिंह ने खेसारी लाल यादव को, अपना रिलेशन एंड किया था वहाँ पर। जी हाँ, जब ये दोनों एक रिलेशनशिप में थे तब खेसारी से रिलेशन तोड़ के जब अक्षरा सिंह पवन सिंह के पास गई हुई थी और पवन सिंह के साथ फिल्में कर ली थी, तब खेसारी लाल यादव और उनके सपोर्टर्स को इतना बुरा लगा था कि ये कहा जा रहा है कि खेसारी ने तब वहाँ पर अक्षरा सिंह के लिए कई भद्दे गाने भी कुछ लोगों से गवाए थे। इसके बाद अक्षरा सिंह उनके शूटिंग स्पॉट पर पहुंचती हैं, तब कहा यह भी जाता है कि अक्षरा सिंह को पवन सिंह का सपोर्ट था और उन्होंने दस चप्पल, अपने चप्पल निकाल के दस चप्पल खेसारी लाल यादव को मारे थे और रिलेशन एंड किया था। कभी उनकी शक्ल ना देखने की भी बात कही थी और तो और उनके साथ कभी काम ना करने की भी बात कही थी। हालांकि बाद में इन दोनों ने दिलवाला फिल्म में एक साथ काम किया, क्योंकि उस वक्त ये दोनों इस फिल्म में काम कर रहे थे और तब इस कंट्रोवर्सी के चलते इन दोनों ने इस फिल्म में काम करना बंद कर दिया था। लेकिन प्रोड्यूसर और डायरेक्टर के बोलने के बाद, मान मनुहार करने के बाद ये दोनों रेडी हो चुके। फिर उसके बाद इन्होंने कभी एक दूसरे के साथ काम नहीं किया। चार से पाँच साल के गैप के बाद अब अक्षरा और खेसारी की जोड़ी फिर से ऐसी आई है, ऐसे लगता है मेड फॉर ईच अदर है। लेकिन यही कहानी दोहराई गई काजल राघवानी के साथ भी। जब उनका रिलेशन टूटा, यानी खेसारी लाल यादव का रिलेशन टूटा, तब काजल राघवानी ने भी खेसारी को थप्पड़ मारकर ही अपने रिलेशन को एंड किया था। और आज वो प्रदीप पांडे चिंटू के साथ फिल्मों में काम कर रही हैं और खेसारी के जितने भी दुश्मन हैं उनके साथ काम कर रही हैं। हम आपको वीडियो के शुरुआत में ही कह चुके हैं कि इस चप्पल मारने और थप्पड़ मारने वाली जो बात है, इसकी पुष्टि हमारा चैनल बिल्कुल नहीं करता, लेकिन आजकल खेसारी को लेकर ऐसी खबरें बाहर आ रही हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।